सर्दी और कोहरा को देखते हुए पुलिस परशासन ने अपनी सत्रक्ता तेज कर दी है गस्त पिकेट को बढ़ा दिया गया है पूर में हुई डगैती लूट चोरी जैसी घटना छेतरों में विशेश चोकसी बढ़ाई गई है समेदन शील छेतरों में भी पुलिस की गश्त बढ़ा दी गई है इस समद में गोरफ को न्यूस से बात करते हुए एससवी शलव माथूर ने कहा कि सर्दी और कोहरे को देखते हुए सुरक्षा एजनसीयों को विशेश निर्देश जारी किये गए है रेल्वे इस्टेशन और बस इस्टेशन पर भी चौक्सी बढ़ा दी गई है अगर किसी व्यक्ति को कोई जानकारी मिलती है तो वो सो नंबर पर पुलिस को सूचना दे सकता है इस समद में एससपी शलव माथूर ने कहा सर्दी के मौसम में जो कोरे का भी समय हलका हलका कोरा भी यहां पर चालू हो गया इसी को लेके विशेश शतर्कता बरतने के लिए निर्देश दिये गए है जो गश्ट और पिकेट्स हैं राच में जो भी राच पत्र अधिकारी नाइट्स उनल अधिकारी उनको चेक करते रहे जो हमारे संबेदंशील पॉइंट्स हैं जहां पूर में घटना हुई है या इस तरह के गिरोप्रकाश में आए हैं वहाँ पर एक बार पुना उनकी निगरानी है तू वह उन जो रात के टाइम पर खासता और से जो रेलवे स्टेशन्स हैं बस स्टेंड्स हैं उनकी चेकिंग ये सब चीजों के लिए हम लोगों के द्वारा निर्देश दिया गया है साथी साथ इसके परिवेक्शन है तू वरिष्ट अधिकारियां द्वारा समय समय पर इसको स्वैम चेक किया जाएगा और हम लोग का प्रयास होगा कि किसी प्रकार की कोई घटना किसी भी जगह नहों साथ-साथ जो यूपी हंडड़ की गाड़ियां है उसकी पोजिशनिक उसकी लोकेशन को भी हम लोग मॉनिटर कर रहें आवशक्ता होगी तो उसमें भी अगर चेंजिस के आवशक्ता होगी तो वह भी किया तो सबसे पहली चीज तो यह कि किसी प्रकार की कुई सूचना हो तो सबसे पहले यूपी हंड़ेड या इसके उपर दे हम लोग की जो क्राइम है वह बहुत ही अच्छा है और किसी प्रकार की घटना के अंदर हम लोग ततकाल पहुंचते हैं दूसरी चीज यदि वह अपने सर से कोई प्रिकॉशन लेना चाहें तो प्रिकॉशन जरूर से लें और साथी साथ हम लोग का प्रयास यह भी होगा कि जो धाना शेत में गाओं के अंदर ग्राम सुरक्षा समिती है उसको भी एक्टिव किया थे